उत्तर प्रदेश की बीरोक्रेसी से इस समय बहुत बड़ी खाबर निकल करके सामने आ रही है हम आपको बताना चाहेंगे कि उत्तर प्रदेश के पूर्व डीजीपी रहे ओपी सिंग 31 जनवरी 2020 को रिटायर हो चुके है बावजूद इसके आज 2 मार्थ 2020 है एक महिने से अधिक का समय निकल चुका है मगर साहब को बंगले का मोह नहीं छूट पा रहा है यही वज़े है कि अभी तक जो नए डीजीपी है जिनोंने एक फरवरी 2020 को प्रदेश के नए डीजीपी के तौर पर कारेभार समाला है वितेश चंदर अवस्थी को अभी तर इजीपी के तौर पर उनको सरकारी बंगला नहीं मिल पा रहा है उत्तर प्रदेश के IPS अधिकारियों में दबे जुबान ये चर्चा काफी जोडों से चल लही है कि उत्तर प्रदेश के नए डीजीपी को आखिर सरकारी आवास कब तक मिल पाएगा लखनव से डैनमाइट नोज के लिए जय प्रकाश पाठेगा